बिस्मिल्ला आप्माने वहीम, असलामुलीकूं माई यूटू फैमिली, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लेकर आई हूँ सिंपल चिकन बिर्यानी की रेसिपी जो के आसान और जटपट वाली रेसिपी है आज की रेसिपी स्पेशली उन सब के लिए हैं जिनको खाना पकाना बिल्कुल भी नहीं आता या फिर वो बच्चे वो बच्चियां जो होस्रेज में रहते हैं वो अच्छी और मिज़दार घर की बिर्यानी खाना चाते हैं तो ये रेसिपी ज़रूर देखे सो वीवर्स अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती तो प्लीज मेरी चैनल को लाइक शेट सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को लादमी प्रेस कर दिया करें ताके मेरी हर आने वाली निव वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको देखने को मिले चलिए आए बहुत ही मज़दार से चिकन बिर्यानी बनाना स्टार्ट करते हैं चिकन बिर्यानी बनाने के लिए सबसे पहले हमने ले लिया था दो कप के बराबर कोकिंग ओल को हमने गरम कर दिया था और इसमें हमने डाल दिये हैं चार प्याद बड़े साइस के कटे हुए बहुती बारीक हमने काट दिया था और इसका अच्छा सा एक बेतरी सा कलर आने देंगे गोल्डन ब्राउन प्याजों का बहुती जबर्दस सा कलर आ चुका है आप वीडियो में देख सकते हैं इतना ही हमें कलर चाहिए था जादा आपने डाग ब्राउन कलर नहीं करना और अब हम इसमें एड़ कर देंगे चिकन दो किलो हमने चिकन लिया है और बड़े बड़े पीसे हमने करवा दिये हैं चिकन के उसे अच्छी तरिकी से वोश कर लिया ही सारा एड़ कर देंगे या मैं दो किलो बिर्यानी बना रही हूँ अगर आप 1 kg की बिर्यानी बनाना चाहते हैं तो 2 1,5 tablespoon के बराबर अदध लेसन के पेस एड़ कर लिजेगा या मैंने 5Stop के बराबर अदध लेसन के पेस एड़ कर दिया है अच्छे तरिकी से हमने mixing करनी है 5-6 मिन्ट तक अच्छे तरिकी से बूनाई करेंगे अज़क लेसन के पेस के साथ तीन से चार मिन तक हमने अच्छी तरीकी से भूनाई कर दी चिकन की, चिकन का कलर चेंज हो चुका है आप वीडियो में देख सकते हैं और अब हम इसमें एड कर देंगे टमाटर कटे हुए या मैं एक किलो टमाटरों को एड कर रही हूँ क्योंकि टमाटर थोई सस्ते हैं अगर टमाटर महंगे हो जाएं तो आपने क्या करने का देंगा जादा यूज़ करना है अच्छी तरीक से मिक्सिंग करते जाएंगे वैसे जब भी बिरियानी बनाती हैं तो टमाटर आपने अपनी मर्दी के मिकाबएक एड कर देने हैं यहां हमने ले लिया है एक कप के बराबर यूगर्ट यानिकी दही इसे अच्छी तरीके से बीट कर देंगे और अब हम इसमे एड कर देंगे बिरियानी मसाला 6 टेबल स्पून के बराबर यह होममेट है इसी के साथ हम एड कर देंगे 1 टेबल स्पून के बराबर कुटी हुई लाल मिर्चे 1 अप टेबल स्पून के बराबर सोसेज जीरा इसी के साथ हम एड कर देंगे 1 अप टेबल स्पून के बराबर हल्दी पाउडर इसी दोगान अगर आपको हमाई वीडियो ज़रा भी अच्छी लग रही है तो प्लीज हमाई चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और यहां देखे हमने अच्छी तरीकी से मिसाले को मिक्स कर दिया है अब इसारा हम इसमें एड़ कर देंगे फ्लेम हमने मीडियम रखी हुई है सारा मिक्चर इसमें एड़ कर देना है मिक्चर आड़ करने के बाद हम इसमें एड़ कर देंगे आलू बुखारे इसे मैंने अच्छी तरीकी से वाश करकी भी गोल के रख दिया था इन्हीं वोश करना बहुत ही जड़ोरी होता है क्योंकि इन्हीं मट्टी बहुत ही जादा होती है अच्छी त्रक्यतें फिर से mixing कर देंगे ये बिरियानी बहुत ही मज़ेदार बनती हो बहुत ही simple बिरियानी है जिन बच्चेयों को cooking करना बिल्कुल भी नहीं आती हो से 10 मिंट हो चुके हैं लिड हम हटा देंगे और अब हम इसमें एट कर देंगे आलू आलू को मैंने बॉयल कर दिया था हल्जी पाउडर डाल के 80% तक मैंने बॉयल किया था अच्छी तरीक से मिक्स कर देंगे और लिड लगा के इसको रख देंगे तकरीबन 5 मिंट तक लो फ विर्यानी के लिए चिकन देखिए अच्छी तरीकी से फूल चुका है इसका मतलब है कि अच्छी तरीकी से टेंडर हो चुका है चिकन बिल्कू itselfly लगा देंगे और आशीज्या यहां हमने चावलों को भीवो कर रख दिया था, तकरिबर एक घंटे के लिए अच्छी तरिके से वोश कर लिया था, चावल बहुत ही अच्छी क्वालटी वाला हमने ले लिया है बिर्यानी के लिए, ठारा पानी इसमें निकाल देंगे और यह बोईल पानी में डाल देंगे चावलों को हम बौइल पानी में डाल देंगे और 80% तक हमने चावलों को बौइल करना है यहां देखें चावल 80% तक बौइल हो चुके हैं और साथ यह हमारा बहुती बेतरीन सा कोर्मा भी त्यार हो चुका है जो आपके सामने हमने त्यार किया है एक बड़ा सा पतिला ले लेंगे जिसमें हम लेरंग करेंगे कॉर्मे और चावलों की सबसे पहले हमने इसमें डाल देंगे कॉर्मा जो हमने बना के रखा हुआ था यहां देखे हमने थोड़ सा कॉर्मे एड़ कर दिया है सबसे पहले अब हमने वाइल चावल इसमें एड़ कर देने हैं वाइल चावलों की लेरिंग कर देंगे इस तरहां से फिर से हमने कॉर्मी की लेरिंग करनी है और काफी सारा हमने पोदीना इसमें एड़ कर देना है ये मैंने अच्छी तरह किसे वाश करके रखा हुआ था, साफ रखा करके रखा हुआ था, जब भी आप बिर्यानी बनाएं ना, तो पॉदीने का लाजमी ही आप यूज करें, बहुत ही जबरदसी खुश्बू आती है, इस तरह से हम लेरंग करते जाएंगे, बेतरीन सी, और फिर से चावलों के लेरंग कर देंगे टॉप पर, और अब हम इसमें एड़ कर देंगे, वन टेबलिक स्पून के बराबर केवा एसेंस, और अब हमने इसमें एड़ कर देने है, फूट कलर, थोज़ा जो बोल में बज चुका था, वो भी मैं एड़ कर दूँँगी, थोज लगा देंगे, यहां मैंने एक तबा रख लिये था नीचे, सबसे पहले आपने क्या करना है, कि हाई फ्रेम रखनी है, एक मिन के लिए, उसके बाद आपने बिल्कुल मीडियूम पूर लो फ्रेम कर देनी है, दम वाली फ्रेम पर रखना है, पंदा मिन के लिए, उपर और वीडियो में आप देख सकते हैं कितना खुक्सूर सा कलर आया बिर्यानी को बहुत ही पर्फेक्ट से हमारी सिंपल चिकन बिर्यानी त्यार हो चुकी है अच्छे तरिके से हमने मिक्सिंग कर देनी है दम चिकन बिर्यानी, अर्हमान चिकन बिर्यानी, मुस्लिम चिकन बिर्यानी, सिंधी चिकन बिर्यानी, चिकन यखनी पलाओ, चिकन तिका बिर्यानी दो किलो पर्फेक्ट चिकन बिर्यानी की रेस्पीज हमारी चैनल पर मुझूद है अगर आपको चाहिए हो तो आप हमारे चैनल का विज़िट कर सकते ही और यहां देखे हमने अच्छी तरीकी से मिक्सिंग कर ली है देखे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितने मज़धार सी हमारी बिर्यानी त्यार हो चुकी है अब हम आपको चिकन भी चेक करवा लेते हैं यहां देखे चिकन कितना लिपता हुआ मसालों से बिल्कुल परफेक्ट सी हमारी चिकन बिर्यानी त्यार हुई है सिंपल चिकन बिर्यानी यहां देखे चिकन बिल्कुल अच्छी तरीके से टेंडर हो चुका है सो विवस ही थी मेरी आज की रेसिपी I hope कि आपको पसंद आई हो अगर पसंद आई हो तो लाइक शूर सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा दुआउं में याद रखें कि अपने अपने वालदेन का बहुत थ्यार रखेंगा अलाहाफेज